आज हम बनाने वाले हैं एक अलग तरीके से दही पनीर। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो चलिए बनाते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने पाँच से छः चम्मच दही ले लिए हैं। तो घर की ताज़ी दही आप लीजिए, बिल्कुल खट्टी नहीं होनी चाहिए। और फिर इसमें हम डालते हैं आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच ही गरम मसाला डाल देते हैं। तो मसाला आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, धनिया पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने आधा चम्मच नमक डाल दिया है, फिर थोड़ी सी कस्तूरी मेथी को क्रश करके डाल दिया है। फिर इन सभी को डालने के बाद अच्छी तरह से सभी मसाले को दही में मिक्स कर देते हैं ताकि दही में गुठलियाँ भी ना रहें, ना भी लम्स रहें। तो इसको अच्छी तरह से एक बार हम फेंट लेते हैं। फिर 200 ग्राम के करीब पनीर काट रखी थी, उसको डाल देते हैं। तो पनीर को आप छोटे छोटे पीस में काट करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे 200 ग्राम हमने पनीर काट करके रखी थी, उसको डाल देते हैं और सभी मसाले, दही वाले मसाले में मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद इसको हम 10 मिनट तक रख देते हैं ढक करके। फिर हम कुछ सब्जियाँ भी काट लेते हैं। तो सब्जियों में यहाँ पे देखिए हम तो सब्जी में हमने प्याज बड़े स्लाइस में, यहाँ पे शिमला मिर्च, टमाटर के बीज निकाल करके सभी को बड़े बड़े स्लाइस में काट रखा है। और फिर चलिए अब इसको हम बनाते हैं। तो गैस पे चढ़ाते हैं हम पैन और पैन में डालते हैं हम तेल। तेल जो भी आप खाते हैं, तो यहाँ पे हमने थोड़ा सा सोयाबीन ऑयल डाल दिया है। और फिर हम डालते हैं आधा चम्मच जीरा। तो जीरा को चटकने देते हैं। जब जीरा चटक जाएगा तो इसमें हम अदरक लहसुन का दरदरा कूट करके पेस्ट तैयार किए थे उसको डाल देते हैं। इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, किसी भी सब्जी में आप डालिए। तो पनीर में भी हमने डाला है, इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो 30 से 40 सेकंड भूनने के बाद अब इसमें हमने जो प्याज काट रखे है उसको डाल देते हैं और प्याज को सॉफ्ट होने तक हम भूनेंगे। तो हाई फ्लेम पे ही प्याज को हम थोड़ा सॉफ्ट होने देते हैं और इतना ही सॉफ्ट करेंगे जिससे कि उसका कच्चापन बना रहेगा, बस ज़्यादा नहीं हमें सॉफ्ट करना है। और फिर इसमें जो हमने शिमला मिर्च काट रखी है उसको भी डाल देते हैं, क्योंकि वो दोनों चीज़ें थोड़ी सी थोड़ा सा टाइम लेते हैं। बाकी जो टमाटर है बहुत जल्दी ही सॉफ्ट हो जाता है, तो इसको हम ढक करके पका रहे हैं। तो दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से हम इसका क्रंच रहने तक पका लेते हैं दो से तीन मिनट और ढक करके हम पकाएंगे। तो यहाँ पे एक बार फिर ढक करके उसको हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए थोड़ा थोड़ा जो शिमला मिर्च है वो भी सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसमें हम टमाटर डाल देते हैं और टमाटर डालने के बाद ऊपर से हम आधा चम्मच काली मिर्च कूटी हुई डाल देते हैं। आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। और फिर इसको सभी चीज़ों में अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे देखिए सभी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई हैं। इसको दो मिनट और थोड़ा सा हम गैस की फ्लेम को मीडियम करके पका लेते हैं। यहाँ पे बिल्कुल अच्छी तरह से दो मिनट बाद सभी चीज़ें सॉफ्ट हो गई हैं। तो अब हम जो दही मसाला तैयार किए हैं पनीर, उसको हम डाल देते हैं। और इसको डालने के बाद अब इसको ऐसे ही हम ढक देंगे बिना चलाए हुए दो मिनट।
यहाँ पे देखिए इसको हम ऐसे ढक दे रहे हैं और पकने देते हैं। इसको जब आप दही डालिए तो गैस की फ्लेम को लो ही रखिए, नहीं तो दही फटने का भी डर रहता है। और इसको ऐसे चलाते हुए हम पका लेंगे तो ये बहुत ही आसान तरीका है दही पनीर बनाने का। इस तरह से अगर आप बनाएँगे तो टेस्टी भी बहुत लगता है खाने में, एक नए स्वाद के साथ। एक बहुत अच्छा और एक अलग स्वाद आता है। तो इस तरह से आप लोग कभी पनीर ट्राई करिए, देखिए कितना टेस्टी लगता है। और इसको एक बार फिर हम चला देते हैं। तो यहाँ पे बन करके पनीर जो है बहुत अच्छी तरह से बन करके रेडी हो गया है। बहुत ज़्यादा इसमें ग्रेवी डालने की ज़रूरत नहीं है, आप पानी डाल सकते हैं, लेकिन बिना पानी डाले ही दही के ग्रेवी ग्रेवी में इसको हम पका लेंगे। तो यहाँ पे चार से पाँच मिनट ही पकाने में पनीर जो है अच्छी तरह से पक करके रेडी हो गया है। तो ऊपर से हम हरा धनिया पत्ता डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को बंद करके नीचे उतारते हैं। तो लीजिए बंद करके झटपट एक नए स्वाद के साथ पनीर, दही पनीर बन करके रेडी हो गया है। तो इसको हम सर्व करते हैं। तो इसको डालते हैं एक प्लेट में। तो इसके साथ आप रोटी रोटी, पराठे या पूड़ी भी खा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने रोटी बनाई थी। तो इस तरह से एक बार आप लोग पनीर ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। एक बार इस तरह से बना करके आप, एक बार इस तरह से आप लोग पनीर ज़रूर ट्राई।